Hey guys, what's up, welcome to my YouTube channel learn English with Jagdish Pandey. आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार के सेंटेंसेस डिस्कस करने वाले हैं, जैसे ज़्यादा गर्म मत हो, गर्म क्यों हो रहे हो, तुम तो हमेशा गर्म हो जाते हो। तो इस प्रकार के कई सेंटेंसेस हमारे डे टू डे लाइफ में बोले जाते हैं। गाइस, यहाँ पर किसी चीज़ के गर्म होने की बात नहीं की जा रही है, बल्कि किसी व्यक्ति के गर्म होने की बात की जा रही है। गर्म होने से यहाँ पर आशय है गुस्सा आना। गाइस, आपने कई लोग ऐसे देखे होंगे कि जो जिनको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, तो उनके लिए ये स्ट्रक्चर यूज़ किया गया है। तो जानते, जानते हैं क्या बोलते हैं किसी इंसान का गर्म होना, इसे English में क्या बोलेंगे? Lose temper. तो समझते हैं कुछ एग्जाम्पल से। तुम हर बात पर गर्म क्यों हो जाते हो? Why do you lose your temper on every matter? Next sentence, गर्म क्यों हो रहे हो? Why are you losing your temper? Why are you losing your temper? Next sentence, गर्म मत हो। Don't lose your temper. Don't lose your temper. Next sentence, तुम तो हमेशा गर्म हो जाते हो। You always lose your temper. You always use lose your temper. Next sentence is for you. हमेशा की तरह होमवर्क की बारी, एक सेंटेंस आप सभी करें और कमेंट बॉक्स में आंसर करें। हमें हर बात पर गर्म नहीं होना चाहिए। So thanks for watching. Please do like, share and subscribe my YouTube channel and don't forget to press bell icon.